मार्केट में मिलने वाली मैंगो जूस, फ्रूटी स्लाइस पीने में कितनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। क्या आपको पता है कि हम घर में बिल्कुल मार्केट जैसी ही मैंगो जूस बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये पीने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। बिना कलर ऐड किए, बिना प्रिजर्वेटिव के, के हम घर में बिल्कुल मार्केट से भी बहुत ही अच्छी मैंगो जूस बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये बच्चों को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो आज मैं बिल्कुल आसान तरीके से आपको घर पे ही बिल्कुल बाजार जैसी मैंगो फ्रूटी जूस बनाना बताऊंगी, जो पीने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। इसी के साथ मैं आपके साथ mango popsicle की भी रेसिपी शेयर करूंगी, जो बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो चलिए आज की हमारी ये रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पर मैंगो जूस बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस ऑन कर एक कुकर लेंगे और इसमें हम दो पके आम और एक कच्चा आम डालेंगे। तो मैं यहाँ पर आम को कोई भी कटिंग या चॉपिंग नहीं कर रही हूँ, डायरेक्ट मैं इसे कुकर में डालकर बॉईल करूंगी। इसमें हमने एक गिलास पानी डाल दिया है और कुकर का ढक्कन लगाएंगे और मीडियम आंच पे हमें एक सीटी आने तक पका लेनी है। उसके बाद कुकर का प्रेशर खत्म होने देंगे और ढक्कन हटाकर हम आम को एक प्लेट में निकाल लेंगे। आम जब पूरी तरीके से ठंडे हो जाए तब हम इसके छिलके छिलकर इसके जो सारे पल्प हैं उसको हम एक बाउल में इकट्ठा कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से हम चाकू या किसी स्पून की हेल्प से सारे पल्प को हम निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही आसानी से इसके पल्प निकल जाते हैं। आप चाहे तो चॉप करके प्यूरी बनाकर भी बना सकते हैं, पर ये तरीका मुझे सबसे आसान लगती है मैंगो जूस बनाने में। यहाँ पर ज़रूरत पड़ने पे हम थोड़ा थोड़ा ठंडा पानी इसमें डालेंगे, ये देखिए, और इस तरीके से दबाते हुए इसके सारे पल्प निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से इसके पल्प निकल जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने सारे आम के पल्प निकाल लिए हैं और अब हम इसको जार में डालेंगे और इसको हम ब्लेंड कर लेंगे ताकि हमें एक स्मूथ सा पल्प मिल सके। तो यहाँ पर हम एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसके ऊपर छन्नी रखेंगे और इसमें हम ये मैंगो का पल्प सारा डाल देंगे और बचे हुए पल्प को वापस से मिक्सी के जार में डालेंगे और इसमें हम चीनी डाल देंगे। तीन से चार बड़े चम्मच हमने चीनी ऐड की है। आप मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, क्योंकि आम भी मीठी होती है, तो जितनी आम मीठी हो उसी अकॉर्डिंग आपको चीनी ऐड करना है। और सारे पल्प को छन्नी में डालकर इस तरीके से दबा दबा कर हम छान लेंगे ताकि आम के अगर मोटे पीसेस रह गए हो तो वो छान कर अलग हो जाए। तो ये देख सकते हैं इस तरीके से हमने सारे आम के पल्प छान लिए हैं। इस प्रोसेस से बनाने में आपको आम के पल्प को दोबारा से कुक करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप डायरेक्ट जो है जूस बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका जो है मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमने ज़रूरत के अनुसार ठंडा पानी ऐड कर दिया है। आपको जूस जितना गाढ़ा या पतला रखना है उस अकॉर्डिंग पानी ऐड कर दें और एक चम्मच हमने इसमें नींबू का रस ऐड किया है।
और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए अब हमारा बिल्कुल ठंडा ठंडा mango frooti तैयार हो चुका है घर पे ही। और कितना प्यारा सा ये जूस में कलर आया है, देख सकते हैं। पीने में भी बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए ये ठंडा ठंडा जूस हम ग्लास में पोर कर लेते हैं। ये देखिए, तो लीजिए तैयार है बिल्कुल बाजार जैसी ही mango frooti जूस घर पे, वो भी मिनटों में। देखा आपने, घर पे बनाना इसे कितना आसान है और ये पीने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो जब भी बच्चे मार्केट के जूस पीने की डिमांड करें तो आप इस तरीके से आसानी से उन्हें घर पे बनाकर दे सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे ये पीने में और ये बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो यहाँ पर मेरी बेटी जो है कब से इंतज़ार कर रही है ये जूस बनने की और ये यहीं पर खड़ी है कब से पीने के लिए वेट कर रही है। तो मैं ये जूस जा रही हूँ अपनी बेटी को देने और देख सकते हैं कितनी एक्साइटमेंट है इसे ये जूस पीने की। और यहाँ पर जो जूस बची है आप चाहे तो ऐसे ही पी ले या फिर मेरी तरह इस तरीके से कुल्फी वाले मोल्ड में, या फिर अगर आपके पास आइसक्रीम वाली मोल्ड हो तो आप उसमें डालकर इस तरीके से घर पर mango popsicle बना सकते हैं। ये बच्चों को तो बहुत ही ज्यादा पसंद आती है। तो मैं यहाँ पर इसे रख देती हूँ फ्रिज में जमने के लिए। अब मैं आपको नेक्स्ट डे दिखा रही हूँ। देख सकते हैं हमारा mango popsicle बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसे इस तरीके से धीरे धीरे घुमाते हुए हम निकाल लेंगे, ये इजीली निकल जाती है। तो यहाँ पर हम एक ही रेसिपी से दो चीजें बनाकर तैयार कर सकते हैं। एक हमने घर पे ही mango frooti बनाकर तैयार की और दूसरा mango popsicle. ये दोनों चीजें जो है बच्चे हो या बड़ों सभी को बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी, इतनी ज्यादा ये टेस्टी लगती है। तो आप भी इसे जरूर ट्राई कीजिए और कैसी लगी आज की हमारी ये वीडियो कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.